Hello friends, Indian talent YouTube में आपका स्वागत है। आज हम बिहार स्टेट पॉवर होल्डिंग कंपनी लिमिटेड में जो जेई और civil exam हुए हैं 2018 और 2019 का, तो उसका हम आंसर की आने के बाद ऑब्जेक्शन करना क्यों ज़रूरी है, साथ में हम इसका कट ऑफ का एनालिसिस करेंगे फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो अच्छा लगे इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स, ताकि जब भी हम इस तरह की वीडियो डालें यूट्यूब पे तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए फ्रेंड्स। अगर आपका क्वेश्चंस कितना आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट करके आए हैं, आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं जो कट ऑफ इसका कितना जा सकता है और आंसर की आने के बाद ऑब्जेक्शन करना क्यों ज़रूरी है। जैसा जैसा कि फ्रेंड्स ये वैकेंसी आई हुई थी, बहुत पहले ही आई हुई थी। इसमें टोटल पाँच सौ पाँच सौ पचहत्तर प्लस पोस्ट वैकेंसी था, लेकिन इसमें जो एग्ज़ाम हुए थे कुछ सेंटरों के एग्ज़ाम कैंसिल होने होने के बाद फिर फिर से एग्ज़ाम को लिया जाएगा फ्रेंड्स। तो इसमें जो एक जो परसेंटेज बनेगा, जो मार्क्स बनेगा, वो इक्वेटेड परसेंटेज परसेंटाइल मेथड द्वारा बनेगा। और सबसे पहले बात हम आपको बता दें कि जिनका नंबर अगर वो you are में आते हैं, जिनका नंबर अगर you are में आता है, अगर चालीस परसेंट से कम है तो उनका सिलेक्शन नहीं होने वाला है। और जिनका नंबर ओबीसी में आते हैं या ओबीसी या बीसी में जो आप नोटिफिकेशन दिया हुआ है उसको दिखाते हैं फ्रेंड्स, उस नोटिफिकेशन दिया हुआ इससे अगर कम नंबर आता है तो आप डिसक्वालीफाई हो जाएंगे फ्रेंड्स। तो और जैसा कि बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर ने कमेंट करके बोला कमेंट करके बोला कि सर हमने इतना क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, राइट अटेम्प्ट किए हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ऑब्जेक्शन की। ऑब्जेक्शन की करना कितना ज़रूरी है, ऑब्जेक्शन करना क्यों कितना ज़रूरी है। तो फ्रेंड्स जो बिहार स्टेट पॉवर होल्डिंग कंपनी लिमिटेड जो आंसर की जारी करता है उसमें वो आंसर क्वेश्चन प्लस आंसर की जारी करता है। ये नहीं जा, जारी करता है कि आप कौन सा क्वेश्चंस कौन सा क्वेश्चंस को आप टिक मारे और कितने क्वेश्चंस को आप अटेम्प्ट किए हैं, तो ये आपको जानकारी नहीं होगी, सिर्फ आपका आंसर की जारी करेगा। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि आप टोटल क्वेश्चंस को चेक करेंगे, उसके ऑप्शंस को भी चेक करेंगे और क्वेश्चंस को भी चेक करेंगे। उसके ऑप्शन क्या दिया हुआ है, उसके क्वेश्चंस क्या दिए हैं, सारे क्वेश्चंस को हम आप चेक करेंगे फ्रेंड्स। और ये ऑब्जेक्शन करने का डेट है बहुत ही कम दिन मिलता है, आपको एक से दो दिन का टाइम मिलता है, इसलिए आप लोग ऑब्जेक्शन जरूर कीजिएगा जिससे आपका इक्वेटेड परसेंटाइल मार्क्स क्या हो जाए, बढ़ जाए। और अब, अब लोग माइंड में ये आता है कि सर जो जो क्वेश्चंस हो सकता है कि जो क्वेश्चन आंसर की जारी किया उसमें आंसर की गलत है, लेकिन हमने जो एग्जाम में उसका आंसर नहीं दिए हैं तो क्या मैं ऑब्जेक्शन कर सकता हूँ? तो इसका जवाब है हाँ, आप ऑब्जेक्शन श्योर कर सकते हैं। आप किसी भी क्वेश्चंस का ऑब्जेक्शन कर सकते हैं जिस पे आपको डाउट है और आपको क्लियर मालूम है कि ये क्वेश्चंस गलत है या आंसर गलत है, तो आप सारे क्वेश्चंस पे आप लोग ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। ऐसे क्वेश्चंस पे आप ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। आप एग्जाम में वो क्वेश्चंस अटेम्प्ट किए हो या ना, ना नहीं किए हो, उन सारे क्वेश्चंस पर आप लोग ऑब्जेक्शन आसानी से कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि ऑब्जेक्शन हम किन किन प्रश्नों पे करेंगे। तो आपको ये नहीं देखना है कि हमने एग्जाम में ये क्वेश्चन नहीं अटैम्प्ट किया है तो हम ऑब्जेक्शन नहीं कर सकते हैं। आप वो ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। अगर आप एग्जाम में भी ऑब्जेक्शन नहीं किए, अटैम्प्ट नहीं किए हैं तो वो सारे क्वेश्चंस को भी ऑब्जेक्शन कर सकते हैं। और ये टाइम बहुत ही कम मिलता है, आप देखते रहिए, रेगुलर वेबसाइट पर विजिट करते रहिए ताकि कब इसका आंसर की जारी किया जाता है फ्रेंड्स। तो उसको चेक चेक करके आप लोग क्या करेंगे, इसका ऑब्जेक्शन करेंगे फ्रेंड्स। चलिए फ्रेंड्स, अब आप बात करते हैं इसका एक्चुअल कट ऑफ कितना जा सकता है, इसका कट ऑफ कितना जा सकता है, इसका कट ऑफ कितना जा सकता है। तो हमने बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर ने जो कमेंट बॉक्स में टाइप करके भेजे हैं कि सर मैं इतना अटैम्प्ट किया हूँ, तो उसके आधार पर हमने एनालिसिस किया या पिछले जितने भी एग्जाम हुए हैं पोस्ट वाइज कितना वैकेंसी आया हुआ उसके अनुसार हमने कट ऑफ का एनालिसिस किया है। तो अगर इसमें कोई अगर कोई धांधली ना हो तो कट ऑफ इससे अधिक तो जा ही नहीं सकता है। तो चलिए हम जानते हैं कि कट ऑफ कितना हो सकता है, यूआर का बेसिकली कट ऑफ कितना जा सकता है। अगर इसमें कोई धांधली ना हो तो इसमें यूआर का कट ऑफ 78 प्लस नहीं जा सकता है। जो इक्वेटेड परसेंटाइल मार्क्स होगा वह यू अनरिजर्व के लिए 78 परसेंट नहीं जा सकता है, अधिक 78 परसेंट के अंदर ही रहेगा, दो नंबर पाँच नंबर अंदर ही रहेगा फ्रेंड्स। इससे आगे पीछे हो सकते हैं एक, दो नंबर या तीन नंबर। और ओबीसी के seventy five percent plus seventy five plus यानी पचहत्तर नंबर प्लस होना चाहिए। अगर आप पचहत्तर नंबर आपका सही है, आपका इक्वेटेड परसेंटाइल मार्क्स वो डिपेंड करता है आपके शिफ्ट पे। अगर आपका शिफ्ट हार्ड है तो इक्वेटेड परसेंटाइल मार्क्स बढ़ेगा, आपका आपका शिफ्ट आसान है तो आपका इक्वेटेड परसेंटाइल मार्क्स घटेगा। और एस सी एस टी का बात करते हैं तो सेवेंटी टू प्लस, जिनका सेवेंटी टू प्लस अधिक है तो उनका होने के चांसेस बनते हैं फ्रेंड्स। तो ये था जो जेई और सिविल का जो एग्जाम हुआ है उसका इक्वेटेड परसेंटेज परसेंटाइल मार्क्स हम ये जो टोटल भी बता रहे हैं, जो ये नंबर नहीं मार्क्स नहीं बता रहे हैं, तो जो आप कितना क्वेश्चन मार्क आया है वो मार्क्स नहीं है, ये इक्वेटेड परसेंटाइल मार्क्स है। अगर आपका इतना आता है तो आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट होता है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें फ्रेंड्स, ताकि जब भी हम इस तरह के वीडियो लेकर आते हैं आपके लिए यूट्यूब पर तो आपके पास नोटिफिकेशन आसानी से पहुँच जाए फ्रेंड्स। थैंक्स.